हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी के Let's Discuss में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्लास 10th subject mathematics और ये है Assessment Worksheet 15 जो कि 23 फरवरी 2022 के लिए है, ठीक ना। तो यहाँ पर ये असेसमेंट Worksheet हमारा होने वाला है जो कि होगा हमारा 20 मार्क्स का, ठीक है, 20 मार्क्स का होगा। फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन 2-2 marks के होंगे। थर्ड से सिक्स्थ क्वेश्चन तक हमारा 3 मार्क्स का होगा और सेवेंथ क्वेश्चन जो होने वाला है वो 4 मार्क्स का होने वाला है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में है draw a line segment of length 7.6 centimetre and divide it in the ratio 5:8, ठीक है। ये हमको दिया गया है फर्स्ट क्वेश्चन। अभी देख लीजिए, आगे चलेंगे तो प्रॉपरली सॉल्व करेंगे, ठीक है, विद the concept. समझ में आया ना। तो इनको या तो लिख लीजिए या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक ना। यहाँ पर second question, an iron block of dimension ये दिया गया है इस centimetre melted and formed into a sphere, find the radius of the sphere, ठीक है। ये सेकंड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर ये देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे चलेंगे तो सॉल्व करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन ये रहा, ठीक ना, ये फोर्थ क्वेश्चन है। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन ये रहा हमारा, ये फिफ्थ क्वेश्चन है। सिक्स्थ यहाँ पर और सेवन्थ ये रहा, यानी सात क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं, 7 क्वेश्चन दिए गए हैं। तो इन 7 क्वेश्चंस को चलिए अब हम लोग प्रॉपरली एक एक करके अच्छे से समझते हैं और सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों ने इसको लिख लिया होगा या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है ना। तो अब चलते हैं, चलिए फिर इनको सॉल्व करते हैं। इस worksheet का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में है, बोला है यहाँ पर हमको कंस्ट्रक्शन करना है कि एक 7.6 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट खींचना है, ठीक है। कितना का, 7.6 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट खींचना है और क्या करना है, इसको 5:8 में इसको डिवाइड करना है, ठीक है। 5:8 में इसको डिवाइड करना है। ये जो हमारा लाइन सेगमेंट है 7.6 सेंटीमीटर का। तो सबसे पहले 7.6 सेंटीमीटर का हम लोग लाइन सेगमेंट बना लेते हैं, यहाँ पर 7.6 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कैसे कैसे रचना की जाती है। इस तरह का क्वेश्चन जो है वो आता ही है, ठीक है, आपके एग्जाम में। तो 7.6 सेंटीमीटर यहाँ तक आएगा, 7.6 सेंटीमीटर हमने खींच लिया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इस पॉइंट को A मान लीजिए और इसको B मान लीजिए, ठीक है ना। तो AB जो है वो हमारा कितना होगा, 7.6 सेंटीमीटर का हो जाएगा। अब इसके आगे क्या करना है, इसको हमको कितने पार्ट में डिवाइड करना है, तो हमको डिवाइड करना है इसको 5:8 में, यानी 5 भाग इधर और 8 भाग इधर करना है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले एक एक्यूट एंगल का हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर इसको थोड़ा सा बड़ा ही बनाइएगा, ठीक है, क्यों बड़ा बना रहे हैं अभी पता चल जाएगा, ठीक ना। तो ये एक्यूट एंगल हमने खींच लिया यहाँ पर बड़ा सा, ठीक ना, ये हो गया। अब इसके आगे ये जो हमने लाइन बनाया है इसको हमको कितने भागों में डिवाइड करना है, कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो यहाँ पर इसको देखिए, ये कितना है 5 और ये 8, 5 8 में डिवाइड करना है ना। तो 5 प्लस 8 इन दोनों को ऐड कर दीजिए, आ गया कितना हमारा 13, ठीक है। मतलब इस वाले लाइन को हमको 13 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, काटना है। तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आप लोगों को उठाना पड़ेगा कंपास और इसको थोड़ा सा खोल लीजिए इतना सा, ठीक है। अब यहाँ से लगाइए और 13 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दीजिए। पहला पार्ट, ठीक है, यहाँ पर दूसरा पार्ट, फिर इसके बाद तीसरा पार्ट, फिर इसके बाद चौथा part, fourth part, fifth part, sixth part, seventh, ठीक है, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th और ये हो गया 13। एकदम फिक्स आया है यहाँ पर, ठीक है। ये 13th part हो गया यहाँ पर। इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा लीजिए तो ये यहाँ पर 13th part हो गया। इसको नाम दे दीजिए यहाँ पर, यहाँ से नाम देना शुरू कीजिए। तो इसको A1 नाम दे दीजिए, इसको A2 नाम दे दीजिए, इसको A3, फिर यहाँ पर A5 होगा और ऐसे करते करते यहाँ पर आएंगे तो A13 हो जाएगा, ठीक है। अगला स्टेप है हमारा A13 और B को मिला दीजिए, ठीक ना। तो यहाँ पर A13 और B को हम लोग ज्वाइन कर देते हैं। तो यहाँ पर इन दोनों को ज्वाइंट कर दीजिए, ध्यान से देखिएगा तभी बनेगा, ठीक है ना। तो इसको हमने क्या किया, ज्वाइंट कर दिया। अब अगला स्टेप हमको क्या करना है, किसमें डिवाइड करना है हमको, 5:8 में ना। तो 5 पार्ट हमारा इधर होना चाहिए और 8 पार्ट इधर होना चाहिए। तो देखिए 1 2 3 4 5 मतलब यहाँ पर आएगा और 8 पार्ट इधर होगा। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 और 8, 8 पार्ट है ना। तो यहाँ पर इस पॉइंट से A5 point से हमको इस रेखा, इस लाइन BA13 के पैरेलल में एक लाइन खींचना है ऐसे, ठीक ना। अब पैरेलल लाइन खींचने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए तो यहाँ पर फिर से इसको उठाइए और यहाँ पर लगाइए, इसको थोड़ा खोल लीजिए, है ना, थोड़ा खोल लीजिए वाइडर, है ना, और फिर यहाँ से इसको ऐसे कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद हमको क्या करना है, इसको कुछ नहीं करना, इसको उठा के यहाँ पर लगाना है और इतना ही हमको आर्क ले लेना है, ठीक है, जितना यहाँ पर लिए हैं। इसके बाद देखिए इसको इतना खोलिए कि ये यहाँ पर हो जाए, ठीक है। कितना करना है, इतना, ठीक है, इतना।
तो यहाँ पर ये इसको हमने इतना खोल लिया, ठीक ना, देख लीजिए ये इतना है, ठीक है। अब इतना ही हमको क्या करना है, यहाँ पर लगा के एक चाप यहाँ पर मार देना है, एक आर्क यहाँ पर ले लेना है। अब ये जहाँ पे कट करेगा, जिस पॉइंट पर कट करेगा उस पॉइंट को और इस A5 को मिला दीजिए, हमारा बन गया है ना। देखिए इसको और इसको हमने इन दोनों पॉइंट्स को मिला दिया। तो मिलाने पर ये पॉइंट्स इसको कहाँ पर कट कर रहा है, यहाँ पर कट कर रहा है। इस पॉइंट को C मान लीजिए, है ना। यही पॉइंट जो होगा इस AB को, लाइन सेगमेंट AB को 5:8 में डिवाइड कर देगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये होगा 5 पार्ट और ये होगा 8 पार्ट, यानी 5 भाग इधर होगा, 8 भाग इधर होगा। टोटल इसका जो लेंथ है वो कितना है हमारा 7.6 सेंटीमीटर है, यहाँ से यहाँ तक, ए से लेकर बी तक। समझ में आ गया ना। तो इस तरीके से ऐसे सवालों को किया जाता है। सबसे पहले हम लोग को जितना दिया है वो हम खींच लिए, इसके बाद एक एक्यूट एंगल खींचेंगे, दोनों रेशियोज को जोड़ देंगे जो भी होगा यहाँ पर, ठीक है। जोड़ने के बाद इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, जहाँ से होगा उसके पैरेलल एक लाइन खींच देंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ पर पॉइंट, ठीक है। 5 भाग इधर होगा, 8 भाग इधर आ जाएगा। तो चलिए फिर ये सवाल तो हमारा हो गया। अब हम लोग चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो देखिए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है, an iron block of dimension, dimension दिया गया है यहाँ पर 49 इंटू 33 इंटू 24, ठीक है। ये लेंथ है, ये ब्रेड्थ है, ये हाइट है। एक आयरन ब्लॉक दिया गया है जिसके डायमेंशंस ये हैं सेंटीमीटर में, ठीक है, सेंटीमीटर में। Is melted and formed into a sphere. इस डायमंड ब्लॉक, आयरन ब्लॉक को पिघलाकर मेल्ट करके किसमें कन्वर्ट किया गया, एक स्फेयर में कन्वर्ट किया गया। यहाँ पर ये हमारा स्फेयर है, ठीक है। तो इसकी कुछ ना कुछ रेडियस भी होगी, तो हम मान लेते हैं कि इसकी रेडियस है r। Find the radius of the sphere, इसकी रेडियस हमको फाइंड करनी है। तो एक ये हमारा ब्लॉक था, है ना, एक ब्लॉक था जिसका लेंथ है 49 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ है 33 सेंटीमीटर और हाइट है 24 सेंटीमीटर। इसको पिघला के बनाया गया हमारा एक स्फेयर, ठीक है। तो जब हम लोग ऐसे करते हैं, मतलब एक शेप को दूसरे शेप में बदलते हैं, कन्वर्ट करते हैं, तो जो उनका वॉल्यूम होता है वो कभी भी नहीं बदलता है। यानी इस आयरन ब्लॉक का वॉल्यूम और इस स्फेयर का वॉल्यूम इक्वल होना चाहिए। तो वही करना है हमको, iron volume of this iron block equal to iron of the volume of the sphere, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम ऑफ आयरन ब्लॉक, ठीक है, आयरन ब्लॉक का वॉल्यूम किसके इक्वल होना चाहिए, वॉल्यूम ऑफ स्फेयर, ठीक है, स्फेयर कर दीजिए। इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, length into breadth into height, यानी L into B into H। L कितना है 49 into 33 into 24 equal to इसका वॉल्यूम। अब इसका वॉल्यूम, स्फेयर का वॉल्यूम आप लोग जानते हैं 4/3 पाई आर क्यूब, यही होता है, ठीक है। चलिए क्या करिए, सभी का वैल्यू रख दीजिए, यहाँ पर पाई का वैल्यू रख दीजिए, तो ये हो जाएगा 49 into 33 into 24 equal to 4/3 into pi by pi का वैल्यू कितना होता है 22 by 22/7 into are cube. इसको ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है। सभी को इस साइड ले आइए, तो हो जाएगा 49 इंटू 33 इंटू 24 इंटू ये 3 इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ये 7 भी इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, और डिवाइड में कौन कौन से हो जाएंगे, ये 4 हो जाएगा एक तो डिवाइड में, और ये 22 भी डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। इक्वल टू में क्या बचा हमारा यहाँ पर आर क्यूब बच जाएगा, ठीक है ना, इतना हो गया। अब आगे इन सभी को काटने का कोशिश करिए, कैसे कटेगा देखिए, 4 से ये कट जाएगा 6 बार में, है ना, और देखिए 11 से ये भी कटेगा, 11 से ये भी कटेगा, तो 11 इंटू 3 33 और 11 इंटू 2 ये कट जाएगा, ठीक है। फिर 2 से ये कट जाएगा 3 टाइम्स में, मतलब नीचे वाले सभी कट गए, बचे ऊपर के, तो ये यहाँ पे बचा 49 इंटू यहाँ पे बचा 3 और यहाँ पे भी बचा 3 और यहाँ पे भी है 3 और यहाँ पे है 7, डिवाइडेड बाई कुछ नहीं है, इक्वल टू 3, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए इस 49 को लिख सकते हैं हम लोग 7 इंटू 7, तो लिख दीजिए 7 इंटू 7, ठीक है, और इस 7 को भी इसके पास कर दीजिए तो ये भी इंटू 7 हो गया, और 3 इंटू 3 इंटू 3 ये हो गया इक्वल टू are cube. अब इधर है क्यूब रूट, क्यूब है हमारा, ठीक है, तो इधर आएगा तो क्या लग जाएगा, क्यूब रूट हो जाएगा, तो क्यूब रूट लगा दीजिए यहाँ पर, ये क्यूब रूट 7 इंटू 7 इंटू 7 और into 3 into 3 into 3 equal to r हो गया। अब इसमें क्या होता है, 3 3 का पेयर बनाना पड़ता है, तो 3 का पेयर ये बन गया, 3 का पेयर ये बन गया, यहाँ से 7 बाहर आ जाएगा, यहाँ से 3 बाहर आ जाएगा और इक्वल टू are हो गया, यानी आर का वैल्यू हमारे पास कितना आ गया 7 इंटू 3 यानी 21 सेंटीमीटर हो जाएगा। समझ में आ गया। तो इस स्फेयर की रेडियस आ जाएगी कितनी, 21 सेंटीमीटर हो जाएगी। समझ में आ गया ना। तो इसमें दोनों का वॉल्यूम बस इक्वल करना था हमको, तो हमारा आंसर जो है वो आ जाता। अब चलते हैं हम लोग थर्ड क्वेश्चन में। थर्ड भी बड़ा ही आसान है, ये है स्टेटिस्टिक्स का क्वेश्चन, इसको भी हम लोग मॉड फाइंड करना है इसमें, चलिए करते हैं।
तो देखिए थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन में बोला है फाइंड मिसिंग फ्रीक्वेंसी क्यू। यहाँ पे मिसिंग फ्रीक्वेंसी क्यू है, इसको फाइंड करना है। If mode of the following distribution is 68, mode हमको दे दिया गया कितना, 68 दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसके फार्मूले के बारे में चर्चा करेंगे कि फार्मूला क्या होता है मोड का। तो मोड का फार्मूला होता है, आप लोग पढ़े होंगे, mode equal to L plus F1 minus F2 upon 2F1 minus F0 minus F2 और इन टू होता है H। ये सभी क्या होते हैं अभी बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग मॉडल क्लास की बात करते हैं। तो मॉडल क्लास क्या होगा, मॉडल क्लास देखिए यहाँ पर मॉड जो है वो 68 दिया गया है, इसका मतलब ये किसी इंटरवल के अंदर का वैल्यू होता है, है ना। आप लोग इतना तो जानते हैं कि जो मॉड आता है वो किसी न किसी इंटरवल के बीच का मान होता है। तो कौन से इंटरवल के बीच का मान होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं 60 टू 80 के बीच में हमारा होगा 68, यानी ये हमारा हो जाएगा मॉडल क्लास, ठीक है। ये हो गया क्या, मॉडल क्लास। तो मॉडल क्लास हो जाएगा 60 टू 80। अब लोअर लिमिट इसमें देखना है तो L का इक्वल, L का वैल्यू कितना हो जाएगा 60, F1 क्या होगा 29, F2 क्या होगा इसके जस्ट बाद वाला फ्रीक्वेंसी यानी Q, F0 क्या होगा इसके जस्ट पहले का फ्रीक्वेंसी यानी 21, और H का वैल्यू हो जाएगा 80 माइनस 60, 80 माइनस 60 यानी 20, ठीक है। H का वैल्यू 20 आ गया। सारे वैल्यूज़ को हमको इसमें रख देना है तो हमारा आ जाएगा जो हमारा मिसिंग फ्रीक्वेंसी Q है उसका मान आ जाएगा, ठीक है। तो मॉड कितना आया है हमारे पास यहाँ पर देखिए 68 है, है ना, पहले से दिया है। L का वैल्यू है यहाँ पर 60, तो 60 प्लस F1 का वैल्यू है 29, आप लोग यहाँ पर देखते जाइएगा, ठीक है। F2 का वैल्यू है Q divided by 2 into 29 minus F0 का वैल्यू है 21 और माइनस F2 का वैल्यू है Q into H का वैल्यू है 20, ठीक है, इतना हो गया। फिर इसको इधर ले आइए तो 60 माइनस 60, 68 माइनस 60 कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा, इक्वल टू यहाँ पर ये 29 माइनस क्यू अपान ये होगा 29 इंटू 2 करिए 58, 58 माइनस 21 माइनस क्यू और इंटू ये हो जाएगा 20। इस 20 को इधर ले आएंगे तो डिवाइड में हो जाएगा यानी 8/20 हो जाएगा, 8/20 equal to 29 minus Q upon इसमें से इसको घटा दीजिए तो 8 माइनस 1 7 और 5 माइनस 2 3 माइनस क्यू हो गया, इतना हो गया। इसको काट दीजिए तो ये हो जाएगा, अगर हम लोग 4 से डिवाइड करें तो 4 2 जा 8 और 4 5 जा 20 हो जाएगा, ठीक है, 2/5 आ गया। अब इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 2 का मल्टीप्लाई इसके साथ होगा तो 2 का मल्टीप्लाई 37 माइनस क्यू से इक्वल टू 5 का मल्टीप्लाई इससे हो जाएगा 29 माइनस क्यू से, ठीक है। इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करिए तो 74 माइनस 2 क्यू आ जाएगा इक्वल टू यहाँ पर ये होगा 145 माइनस 5 क्यू आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद Q Q को एक साइड ला लीजिए, तो यहाँ पर -5q है, इधर आएगा तो +5q और -2q equal to 145, और ये प्लस उधर जाएगा तो -74 में हो जाएगा, ठीक है। 5q minus 2q 3q equal to, इसको घटा दीजिए 5 माइनस 1 5 माइनस 4 1 और 14 माइनस 7 7 हो जाएगा, ठीक है। यानी q का वैल्यू आ गया 71/3। अगर हम लोग इसको डिवाइड कर दें तो 2 फिर 3 फिर 6 6, ठीक है, 23.66 आ जाएगा Q का वैल्यू। यहाँ पे जो मिसिंग फ्रीक्वेंसी था इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 23.66 आ जाएगी, ठीक है ना, समझ गए। तो चलिए थर्ड क्वेश्चन भी हमारा हो गया, जल्दी जल्दी कर लिया हम लोग समझ के। अब आगे चलते हैं हम लोग फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फोर्थ क्वेश्चन है यहाँ पर, फाइंड एंगल ABP। कौन सा एंगल फाइंड करना है, ABP, अच्छा ABP है ना, ABP ये एंगल फाइंड करना है हमको। तो चलिए फाइंड करते हैं। आगे बोला है और एंड एंगल AOB, AOB मतलब ये वाला एंगल और ABP यानी A वाला एंगल हमको फाइंड करना है, ठीक है। आगे दिया है OAB यानी ये एंगल दिया है 30 डिग्री, ठीक है। And PQ is tangent to the circle with centre O। ये जो PQ है ये क्या है, टेंजेंट है, ठीक है ना, इस सर्कल का। तो कैसे फाइंड करेंगे चलिए देखते हैं। यहाँ पर ये कितना होगा, OPQ, angle OBP, ठीक है, P है यहाँ पर, OBP कितना होगा, 90 डिग्री होगा। क्यों होगा ऐसा, क्योंकि जो टेंजेंट होता है और रेडियस, ये OB क्या है, रेडियस है, तो ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, है ना। यानी जो रेडियस होगा OB वो टेंजेंट PQ पर परपेंडिकुलर होगा, मतलब 90 डिग्री होगा। तो OBQ कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए ध्यान से, अगर हमको ये वाला एंगल मिल जाए तो हम 90 में से ये एंगल घटा देंगे तो हमारा ये वाला एंगल मिल जाएगा, है ना। तो ये एंगल हमको फाइंड करना है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर ये जो होगा OA equal to OB होगा। क्यों होगा, क्योंकि दोनों रेडियस हैं, ठीक है, दोनों रेडियस हैं तो दोनों रेडियस इक्वल हो गए। अब जब ये और ये इक्वल हो गए तो हमारा यहाँ पर ये क्या बन गया, कौन सा ट्रायंगल बन गया, यहाँ पर ये एक बन गया बाइलेटरल ट्रायंगल, है ना, मतलब जिसमें दो साइड्स इक्वल हो गए। तो इस ट्रायंगल में देख सकते हो OA और OB दोनों इक्वल हो गए, इसलिए ये बाइलेटरल ट्रायंगल बन गया। अब बाइलेटरल ट्रायंगल का एक एंगल क्या है हमारा यहाँ पर 30 डिग्री है, तो जब ये 30 डिग्री है तो ये भी क्या होगा, 30 डिग्री होगा। क्यों होगा, देखिए, तो एंगल OAB किसके इक्वल होना चाहिए, एंगल OBA के इक्वल, क्योंकि ट्रायंगल OAB जो है is a bilateral triangle, ठीक है, बाइलेटरल ट्रायंगल है ये ट्रायंगल, ठीक है, बाइलेटरल ट्रायंगल है, इसलिए हमारा ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर हो जाएगा, और एंगल OAB OBA ये भी कितना हो जाएगा, 30 डिग्री हो जाएगा, इक्वल टू 30 हो गया, ठीक है, इतना समझ गए होंगे। अब ये जब 30 है तो 90 में से अगर इसको हम लोग घटा दें, या फिर ऐसे देखिए ये एंगल और ये एंगल मिला के कितना बनेगा, ये वाला पूरा एंगल बन जाएगा, इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, angle OBA plus angle ABP, ठीक है, एंगल ABP equal to कितना होना चाहिए, एंगल OBP के, है ना, एंगल OBP के। ये एंगल हमको पता है कितना है, 30 डिग्री है, प्लस ये वाला एंगल हमको फाइंड करना है, यानी ABP find करना है, इक्वल टू ये टोटल कितना है, 90 डिग्री है, तो हम लोग यहाँ पर 90 लिख देंगे। तो ये वाला इसके इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, एंगल AP, अच्छा ABP है ना, सॉरी ABP, ये ABP हमको फाइंड करना है यहाँ पर ABP, तो ABP equal to 90 minus ये हो जाएगा 30, यानी 60 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। तो एंगल ABP हमारा कितना आ गया, 60 डिग्री आ जाएगा। तो पहला तो हो गया, ठीक है। अब देखिए अगला क्या बोला था कि ये वाला एंगल भी हमको फाइंड करना है, यानी एंगल AOB। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि किसी भी ट्रायंगल में जो तीनों एंगल्स का सम होता है वो 180 होता है, है ना, इंटरनल एंगल का सम 180 होता है। तो पहला एंगल क्या है, 30 डिग्री, प्लस ये दूसरा एंगल क्या है, ये भी 30 डिग्री है, प्लस तीसरा एंगल क्या है, AOB है, है ना, एंगल AOB equal to इन तीनों का सम क्या होगा, 180 होगा, ठीक है। ये कितना हो गया, 60 हो गया, और plus angle AOB equal to 180 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे angle AOB equal to 180 minus यहाँ पर 60 यानी 120 हो जाएगा। तो एंगल AOB का वैल्यू कितना आएगा, 120 डिग्री आ जाएगा, ठीक है ना, समझ गए होंगे। तो एंगल ABP आ जाएगा कितना, 60 डिग्री, और ये वाला एंगल होगा हमारा 120 डिग्री, ठीक है। तो चलिए फोर्थ क्वेश्चन भी हो गया हमारा यहाँ पर। अब हम लोग चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पर। तो फिफ्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पांचवें क्वेश्चन में है, a hemispherical bowl of internal diameter 36 centimetre contains liquid. यहाँ पर एक हेमीस्फेरिकल बाउल है जिसका इंटरनल डायमीटर है 36 सेंटीमीटर, ठीक है। इसमें कुछ लिक्विड भरा हुआ है।
This liquid is filled into 72 cylindrical bottles, है ना, ऑफ डायमीटर 6 सेंटीमीटर। मतलब ये पूरा का पूरा जो लिक्विड है वो 72 बॉटलों में भरा गया। कितने बॉटल्स में? 72 बॉटल्स में, 72 बॉटल्स में भरा गया, जिनका रेडियस डायमीटर कितना था? 6 सेंटीमीटर था। ये हमारा सिलेंड्रिकल बॉटल हो गया, ठीक है। आगे बोला है find the height of each bottle, each bottle है ना, हाइट हम लोग मान लिए h है, तो यही h हमको फाइंड करना है। If 10% of liquid is wasted in this transfer, मतलब इस बाउल से जब हम लोग 72 बॉटल्स में भर रहे थे इस लिक्विड को, तो 10% लिक्विड जो है वो वेस्ट चला गया, मतलब गिर गया होगा, ठीक है। तो इसमें जितना भी लिक्विड होगा 10% लिक्विड बह गया, ठीक है। अब देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर जितना भी इस लिक्विड का वॉल्यूम होगा वो वॉल्यूम कहाँ गया? इन 72 बॉटल्स में, और प्लस जो 10% इस लिक्विड का व्यर्थ चला गया यानी वेस्ट हो गया, तो उसको भी हम लोग ऐड करेंगे, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको। तो सबसे पहले हम लोग इसका रेडियस देखते हैं। तो रेडियस इसको R1 मान लीजिए, तो रेडियस कितना हो जाएगा 36/2 यानी 18 सेंटीमीटर। और इसका रेडियस क्या हो जाएगा R2 मान लीजिए, तो R2 6/2 यानी 3 सेंटीमीटर हो जाएगा इसका रेडियस, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम देखिए, अब इसमें जितना भी लिक्विड होगा वो किसके वॉल्यूम के इक्वल होगा, हमारा ये जो हेमिस्फीयर है उसके वॉल्यूम के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा 2/3 पाई R1 cube, है ना। ये क्या होता है, हेमिस्फीयर का वॉल्यूम होता है, ये फॉर्मूला है। इक्वल टू मतलब यहाँ पर जो भी लिक्विड था उसका वॉल्यूम किसके इक्वल होगा, एक तो 72 बॉटल्स के वॉल्यूम के इक्वल और प्लस जो हमारा 10% वेस्ट हुआ है उसके वो प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम क्या होगा, यहाँ पर सिलेंड्रिकल जो बॉटल है इसका वॉल्यूम, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है आप लोग जानते हैं, पाई R2 square into h, क्योंकि हाइट हमारा h है। अब ये तो एक बॉटल का वॉल्यूम हुआ, ऐसे ही हमारे पास 72 बॉटल्स में भरना है, तो 72 बॉटल्स को हम लोग मल्टीप्लाई कर दिए 72 से, प्लस 10% इस वॉल्यूम का, मतलब जो यहाँ पर वॉल्यूम था लिक्विड का उसका 10% वेस्ट भी गया है, तो उसको भी हम लोग ऐड करेंगे ना यहाँ पर। तो 10% ऑफ किसका, इसका वॉल्यूम, मतलब इसका वॉल्यूम क्या है 2/3 2/3 पाई r1 cube, ठीक है। मतलब इसका जो भी वॉल्यूम था उसका 10% वेस्ट चला गया, यानी इसको भी हम लोग ऐड करेंगे। समझ में आ गया। अब इसको हल करते हैं। पाई यहाँ पे है, पाई इसमें भी है और इसमें भी पाई आएगा अभी, है ना, तो कट जाएंगे। चलिए देखिए अभी ऐसे कर लीजिए, 2/3 पाई r1 cube. अच्छा r1 का वैल्यू रख दीजिए यहाँ पर, कितना है 18 है, है ना, तो ये हो जाएगा 18 का क्यूब इक्वल टू यहाँ पे ये 72 इंटू पाई, r2 का वैल्यू कितना है 3 है, तो ये हो जाएगा 3 का स्क्वायर इंटू h का वैल्यू हमको फाइंड करना है, प्लस 10% यानी 10/100 ऑफ किसका 2/3 पाई r1 कितना है 18 है क्यूब, ठीक है। यहाँ पे पाई, यहाँ पे भी पाई कॉमन ले लीजिए, तो ये पाई हमारा कॉमन आ गया है ना, और यहाँ से पाई, तो पाई इधर भी पाई इधर भी पाई इधर भी, तीनों कैंसिल हो जाएंगे। या फिर ऐसे करिए, पाई इसमें भी डिवाइड कर दीजिए, पाई इसमें भी डिवाइड कर दीजिए और पाई इसमें भी डिवाइड कर दीजिए, तो पाई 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 कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। बचा क्या क्या, सिर्फ यहाँ पर बचा 2/3 और यहाँ पे ये हो जाएगा 18 का क्यूब, है ना, इंटू 18 का क्यूब, और यहाँ पे क्या बचा ये 72, पाई तो गायब हो गया, 33 का स्क्वायर इंटू एच प्लस, इसको काट दीजिए तो 1/10 हो जाएगा ना, यानी 1/10 इंटू 2/3, पाई तो कैंसिल हो गया ना, यहाँ पे 18 का क्यूब हो जाएगा। इस पूरे को हम लोग इधर ले आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा 2/3 18 का क्यूब और माइनस, ये पूरा चीज़ प्लस में है, यहाँ पे देख सकते हैं प्लस में है, तो ये पूरा चीज़ इधर आके माइनस में हो जाएगा, यानी एक तो 1/10 1/10 इंटू 2/3 इंटू 18 का क्यूब। अभी ऐसा क्यों कर रहे हैं पता चल जाएगा, ठीक है। इक्वल टू यहाँ पर 72 और इसको स्क्वायर करेंगे, 3 का स्क्वायर कितना आएगा 9 आएगा इंटू एच, ठीक है। चलिए अब क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पर देख सकते हैं 2/3 18 का क्यूब, 2/3 18 का क्यूब दोनों में है, इसलिए कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर 2/3 18 का क्यूब जो है वो कॉमन आएगा, तो यहाँ पे बचेगा 1, यहाँ पे बचेगा 1/10 इक्वल टू ये हो गया 72 इंटू 9 इंटू एच, इतना हो गया ना। बस कैलकुलेशन है इसमें और कुछ नहीं है, ठीक ना। तो देखिए यहाँ पे ये हो गया 2/3 इंटू 18 का क्यूब, और इसको क्या करेंगे 10 एकम 10 माइनस 1 यानी 10 इंटू 1 10 और माइनस 1 कितना हुआ 9 और बटे में 10 हो जाएगा, ठीक है। इक्वल टू 72 इंटू 9 इंटू एच हो जाएगा। 9 इधर भी है मल्टीप्लाई में, 9 इधर भी मल्टीप्लाई में, काट दीजिए, कितना हो जाएगा। अब हम लोग को करना यह है कि इस 18 को खोल दीजिए, तो 2/3 इंटू कितना हो जाएगा 18 इंटू 18 इंटू 18, ठीक है। और ये 72 जो है इधर आएगा, है ना। पहले तो यहाँ पर 10 बचा है, इसको भी लिख लीजिए 10 और मल्टीप्लाई ये जो 72 उधर है मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू एच हो गया। इसको सॉल्व कर लीजिए, एच का वैल्यू आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको, देखिए कैसे करेंगे। एक तो ये कैंसिल होगा 18 चौको 72, ठीक है, 4 बार में ये हो गया। और ध्यान से देखिए ये 3 और ये 6 से 3 6 18, ठीक है, और ये 2 दूना 4, ठीक है, 2 से ये कट गया, और यहाँ पर 2 3 6, ठीक है। तो ऊपर क्या बचा 3 और 18, है ना, 3 गुणे 18 और बटे में क्या बचेगा 10 बचेगा, ठीक है, क्योंकि सब तो और कैंसिल हो गए हैं, इक्वल टू एच। समझ में आ गया। तो इसको मल्टीप्लाई करिए तो 18 त्रिक 54 हो जाएगा, यानी 54/10 इक्वल टू एच, यानी एच का वैल्यू कितना आ जाएगा, इसको डिवाइड कर दीजिए तो 5.4 सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया, 5.4 सेंटीमीटर आ जाएगा। यानी एक बॉटल का जो हाइट होगा वो कितना आएगा, 5.4 सेंटीमीटर आ जाएगा। समझ में आ गया है। चलिए तो फिफ्थ क्वेश्चन हो गया। अब इसमें दो क्वेश्चन और बचे हैं जो कि बहुत ही आसान है, उनको भी हम लोग सॉल्व करते हैं आराम से समझ के कॉन्सेप्ट के साथ। तो देखिए यहाँ पर सिक्स्थ क्वेश्चन है, find the mode of the following distribution. ये डिस्ट्रीब्यूशन दिया है, इसका मॉड हमको निकालना है, ठीक है। क्या निकालना है, मॉड निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग मॉड का फॉर्मूला लिखते हैं। तो मॉड का फॉर्मूला होता है L plus F1 minus F2 upon 2 into F1 minus F0 minus F2 और इंटू में होता है h। ये सभी क्या हैं, तो इसके लिए सबसे पहले हमको फाइंड करना पड़ेगा मॉडल क्लास, ठीक है। तो मॉडल क्लास क्या हो जाएगा, मॉडल क्लास, ठीक है, मॉडल क्लास क्या होगा, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी हमको यहाँ पर 16 दिख रहा है, उसके जस्ट सामने वाला इंटरवल हमारा मॉडल क्लास हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया 30 to 40 हमारा मॉडल क्लास, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे 30 to 40। Lower limit क्या होगा इसका, L equal to 30 हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं ये 30। F1 क्या होगा, F1 होगा 16, ठीक है, मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी। F2 जो होगा वो क्या होगा, इसके जस्ट बाद की फ्रीक्वेंसी यानी 12। F0 क्या होगा, F0 इसके जस्ट पहले की फ्रीक्वेंसी यानी 10, और H जो हो जाएगा वो हमारा होगा 40 माइनस 30, 40 माइनस 30 इक्वल टू 10 आ गया, ठीक है। सभी का वैल्यू हम लोग इस पे इस फॉर्मूले में रख देंगे तो हमारा मॉड आ जाएगा। L का वैल्यू कितना है 30 प्लस F1 का वैल्यू 16 माइनस F2 का वैल्यू 12 अपॉन ये हो जाएगा कितना, देखिए 2 इंटू F1, F1 है 16 माइनस F0 का मान कितना है 10 है यहाँ पर, और F2 का वैल्यू है 12 इंटू 10 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि h का वैल्यू 10 है। इसको घटा दीजिए तो यह आ जाएगा 4 अपॉन 2 इंटू 16 32 माइनस, अब यहाँ पे देखिए -10 और -12 कितना होगा, ऐड हो जाएंगे दोनों, है ना, क्योंकि दोनों माइनस माइनस में है, तो ऐड कर दो तो -22 आ जाएगा, इंटू ये हो गया 10, ठीक है। तो 30 प्लस 4 इंटू 10 ये वाला और डिवाइडेड बाई 2 माइनस 2 0 और 3 माइनस 2 1 आ जाएगा, यानी 10 हो गया। तो 10 10 कैंसिल, यानी 30 प्लस 4 इक्वल टू 34 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो हमारा जो मॉड होगा, मॉड आएगा वो कितना आएगा, 34 आ जाएगा, समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो देखिए कितना ही आसान था, बड़ा ही आसान था इसमें, है ना, बस हमको वैल्यूज फाइंड करनी थी सबकी और हमारा मॉड निकल के आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन हो गया जो कि स्टेटिस्टिक्स का था, मॉड निकालने के लिए इसमें था। अब हम लोग चलते हैं सेवेंथ क्वेश्चन पर। सेवेंथ क्वेश्चन हमारा कंस्ट्रक्शन का है, इसमें भी हम लोग कंस्ट्रक्शन सॉल्व करेंगे, अच्छे से सॉल्व करेंगे, हमारा सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सेवेंथ क्वेश्चन है। सेवेंथ क्वेश्चन में draw a line segment AB equal to 8 centimetre. एक लाइन सेगमेंट AB हमको ड्रॉ करना है, AB equal to 8 centimetre का होना चाहिए वो। Taking A and B as a centre, A को सेंटर लेना है और बी को सेंटर लेना है। Draw circle of radius 3.5 centimetre and 4.5 centimetre respectively, यानी ए को सेंटर मान के 3.5 सेंटीमीटर रेडियस का सर्किल बनाना है और बी को सेंटर मान के 4.5 सेंटीमीटर रेडियस का सर्किल बनाना है। Construct tangent to each circle from the centre of other circle. तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो हमको ए बी ड्रॉ करना है कितना, 8 सेंटीमीटर का। तो हम लोग यहाँ पर लेंगे इसको और 8 सेंटीमीटर का हम लोग यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं, है ना। 8 सेंटीमीटर के यहाँ 0 से लेंगे और 8 सेंटीमीटर तक यहाँ तक ले जाएंगे हम लोग। ये हो गया 8 सेंटीमीटर का ए बी। ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी हमारा, ठीक है। अब बोला है कि ए को सेंटर लीजिए, ठीक है, ए को सेंटर लीजिए और 3.5 सेंटीमीटर रेडियस लेके सर्किल बना दीजिए। तो सबसे पहले हम लोग 3.5 सेंटीमीटर ढूंढते हैं कि 3.5 सेंटीमीटर कहाँ तक होगा, है ना। तो यहाँ से देखेंगे, यहाँ पर लगा के 3.5 सेंटीमीटर ये इतना हो जाएगा, ठीक है, इतना हो जाएगा 3.5 सेंटीमीटर। तो ए को सेंटर लीजिए और 3.5 सेंटीमीटर का एक सर्किल बना दीजिए यहाँ पर। तो ये हो गया हमारा 3.5 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्किल बन गया, ठीक है। अगला क्या करना है, 4.5 सेंटीमीटर का रेडियस लेना है। तो 4.5 सेंटीमीटर का रेडियस ले लीजिए आप यहाँ पर, ठीक है।
यहाँ पर देखिए 4.5 सेंटीमीटर, तो यहाँ तक बढ़ाएंगे तो यहीं तक आएगा, ठीक है। तो 4.5 सेंटीमीटर का रेडियस ले लिया हमने और इसको ड्रॉ कर दीजिए एक और हमारा जो सर्किल है उसको, ठीक है, जिसका रेडियस कितना है 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। थोड़ा बड़ा हो जाएगा ये क्योंकि इसकी रेडियस भी ज़्यादा है, ठीक है। तो ये एक दूसरा सर्किल बन गया जिसका रेडियस है 4.5 सेंटीमीटर। अब आगे क्या बोला है कि इस वाले सेंटर से इस पर टेंजेंट ड्रॉ करना है और इस वाले सेंटर से इस पर टेंजेंट ड्रॉ करना है, यानी इस वाले सर्कल पर। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको सबसे पहले इसका मिडिल पॉइंट ढूंढना है, ठीक है। ए और बी का मिडिल पॉइंट ढूंढना है। तो मिडिल पॉइंट ढूंढने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको हम उठाएंगे और इसके थोड़ा आधे से ज़्यादा हम लोग यहाँ पर आर्क ले लेते हैं, ठीक है। एक आर्क इधर खींचिए, एक आर्क इधर खींचिए, ठीक है, और इसी को लीजिए तो एक आर्क इधर खींच लीजिए, एक आर्क इधर खींच लीजिए, ठीक है। ये थोड़ा छोटा रह गया, यहाँ पर ये हो जाएगा, ठीक ना। तो अब ये दोनों आर्क्स कहाँ कहाँ पर कट कर रहे हैं, एक पॉइंट यहाँ पर और एक पॉइंट यहाँ पर, इन दोनों को हम लोग मिला देंगे तो हमारा मिडिल पॉइंट आ जाएगा। मिला दीजिए यहाँ पर, ये देखिए इन दोनों पॉइंट्स को हमने मिला दिया यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो पॉइंट होगा ये क्या होगा, मिडिल पॉइंट हो जाएगा। इस AB का मिडिल पॉइंट आ गया। अब इस मिडिल पॉइंट को एज ए सेंटर लेके, ठीक है, मिडिल पॉइंट को सेंटर लेना है और AM को रेडियस ले लेना है यहाँ पर, ठीक है। देखिए ये इसको रेडियस और इसको सेंटर ले लीजिए और एक सर्किल फिर से बना दीजिए। तो इसको यहाँ पर रख के और सीधा ऐसे घुमा दीजिए, तो ये घूम गया हमारा, ठीक है, ये घूम गया एक और सर्किल। अब ये सर्किल उन दोनों सर्किल्स को कहाँ कहाँ पर कट कर रही है, एक पॉइंट यहाँ पर कट कर रही है, एक पॉइंट यहाँ पर कट कर रही है, एक पॉइंट यहाँ पर और एक पॉइंट यहाँ पर। इस पॉइंट को P ले लीजिए, इस पॉइंट को Q ले लीजिए, इस पॉइंट को R ले लीजिए, इस पॉइंट को S ले लीजिए। अब A से P को मिलाइए, है ना, A से P को मिला देते हैं। चलिए यहाँ पर A से P को मिला देते हैं और A से Q को भी मिला दीजिए। तो यहाँ पर हम लोग A से Q को भी मिला दिए, ठीक ना। ये देखिए हमारा मिल गया कितना अच्छे तरीके से। उसके बाद B से R को मिलाइए, तो B से हम लोग R को मिला देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर B से R को मिला दिए। उसके बाद B से S को मिला दीजिए, यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से मिल जाएगा ये, ठीक है, क्योंकि बड़ा ही मिलनसार है, ठीक है। चलिए तो ये चारों पॉइंट्स हमारे मिल गए। A से P को मिला दिए, A से Q को मिला दिए, B से S को मिला दिए और B से R को मिला दिए। तो हमारे चार जो यहाँ पर टेंजेंट हैं वो ड्रॉ हो गए, AP, अच्छा, इसके लिए कौन कौन से टेंजेंट हो गए, एक तो हो गया AP और इसके सेंटर से एक हो गया AQ, ठीक है, AQ, ये दो टेंजेंट हो गए। अब इस पॉइंट से इस पर टेंजेंट कौन कौन से हो गए, एक हो गया BR और एक हो गया BS, ठीक है, BS। बस काम खत्म हो गया हमारा पर यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से इसको करना था, ठीक है। तो जहाँ पर भी हमको टेंजेंट ड्रॉ करना है वहाँ पर सबसे पहले मिडिल पॉइंट ढूंढिए, ठीक है। जो भी लाइन सेगमेंट दिया है उसका मिडिल पॉइंट ढूंढिए। मिडिल पॉइंट ढूंढ के एक और रेडियस बना लीजिए, वो रेडियस जहाँ पे भी कट करता है बस धड़ाक से मिला दीजिए तो हमारा आ जाएगा, यानी टेंजेंट बन जाएगा, ठीक है ना। तो ये सातों क्वेश्चन जो थे हमारे वो आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया। 7 क्वेश्चन थे इस हमारे worksheet में, Assessment Worksheet 15 में, और ये worksheet हमने अच्छे से कंप्लीट कर लिया। आप लोगों को कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं आया होगा। अगर कोई डाउट आता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पर आप लोग बेधड़क पूछ सकते हैं जो भी डाउट होगा, ठीक है। सारी डाउट क्लियर की जाएंगे, don't worry. और हाँ, डाउट के लिए आप लोग Telegram पे भी मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपकी डाउट जो है वो सॉल्व की जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो। मिलेंगे अपने अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद।